असलाम अलेकुम फ्रेंड्स मेरा नाम है राहील एंड वेलकम बैक टो वर चैनल और मेरा नाम है फारान परवेज आज हम इस वीडियो पर रियाक्ट करने जा रहे हैं यह वीडियो असल में है पीएसल वर्सुस आईपील के दर्मियान यहांवर थे कि हमारा अब पीएसल अब यह में होता हुटाय íあप एस्टैर हुझा है अप्रांड्स में नहीं होता होगा ऑफरैल यह में होता है टो वह ने क्या अब बताएं तो हमनेगान पूरी वीडियो लेकर वागग करते हैं हम भी देखते हैं जा फरक है और आप भी देखें अच्छा वीडियो का लिंक आपको अपको आप दिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ये अक्सर पर बताना भूल जाता हूं मेक्शर दो सपोर्ट दी ओरिजिनल क्रिएडर पाकिसान इंडिया वर्सिस बीओ आइपियल और पाकिसान सुपर लीग सदियों पहले बरतानिया के जिनूम मश्रकी हिस्से में सरसब्जो शदाग और हसीन मादियों में कुछ नौजवान एक खेल खेल रहे थे ये नौजवान सुबा गर से निकलते वक्त अपने साथ एक डंडा और बॉल लैकर बक्रिया चलाने के लिए निकलते और फारिग वक्त में गेंद और डंडे के साथ खेलते इस खेल को आज लोग क्रिक्ट के नाम से जानते हैं शाहर इंके पर ममान में भी ये बात नहीं थी कि एक लिए जाकर इनका ये खेल दुनिया बर में इतना मकबूल हो जाएगा कि लोग इस खेल के दिवाने बन जाएंगे लोग अपने सारे काम का छोड़ कर इस खेल को देखने के लिए बैठेंगे सदियों का सफर तैय करने के बाद आज क्रिक्ट का शमार दुनिया के मशुगूर तरीन खेलों में होता है सुसन बर्सगी पाकों ही ने ये खेल तो अपने अरूज पर पहुंच चुका है आप तो आई पियल और पियसल भी आ चुका है जिसको खेलने वाले लोग महाना लाखों रुपे कमाते हैं आज की वडियो में हम आई पियल और पियसल के मापैरिसन करेंगे कि ये टूर्नमेंट्स कब कहां और कैसे शुरू हुए और इन में खरीदे के अब तक कि सबसे महगे प्लेयर्स कौन से हैं दोस्तो आई पियल का अगास 2008 में हुआ लेकिन इसकी शुरुआत एक बड़ी लड़ाई से हुई जो बी-सी-सी-आई और जी-टी-वी के आउनर सौास चंदरा की दरम्यान लड़ी गई और इसी लड़ाई की वज़ा से जी-टी-वी के अउनर इक दावाई तका बड़ाई इसका नावी इन्डियन करिक्ट लीग था इस लिए की कदर रखा अगर PSL की बात करें तो इसका आगास 2016 में हुआ शुरू में इस लिए को बहुत मुश्कलात का सामना करना पड़ा पाकिस्तान में हलाद अच्छे ना होने की वज़ा से पहले चाओ अडिशन पाकिस्तान से बाहर हुए और पाकिस्तान को सिर्फ समी फाइनल और फाइनल तक महदूद कर दिया गया लेकिन अब 2020 में PCP ने एलान किया है कि सिर्फ वही प्लेयर्स खरीदे जाएंगे जो पाकिस्तान आने के लिए इत्यार हो इसलिए ये कहना दुरूस्त होगा कि ये पांच्वा नहीं पाकिस्तान में इसका पहला अडिशन है अगर IPL और PSL की फ्रेंचाइज कोस की बात दो दोजार आज में इंडियन क्रिक्रपोर्ट में मजूद तमाम टीमों को इसलिए मुर्या करेंगे जाला आगे इंगे विडिया होगी और अब इनकी ब्रेंड वैल्यू शिक्स पॉइंट स्टार्टिंग यूएस डॉलर्स हैं जो पाकिस्तानी रुपोर्व में एक अरब दस अरब चार करोड और पचीस लाख रुबे बनते हैं इसी तरह अरब पी-एसल की बात पर तो पाकिस्तानी क्रिक्ट बोर्ड ने पी-एसल में मजूद तमाम टीमों को 130.50 मिलियन यूएस डॉलर्स में फरोगत किया था अब इसकी ब्रेंड बेलियन यूएस डॉलर्स हैं जो पाकिस्तानी रुपोर्व में 46 अरब 63.50 लाख रुपे बनते हैं तो अगर आई-पी-एल और पी-एसल में मजूद तमाम टीमों की फरेंचाईज के मालकान के पास खलाडियों की नलामी के वकट मीनिमम गर्टम की हद का कंपेर करें तो वो कुछ यूँ है आई-पी-एल में इस वकट आटीम में मजूद हैं इन टीमों के मालकान को खलाडियों को खरीदने और बरकरार रखने के लिए नलामी के वकट 11.2 मिलियन यूएस डॉलर्स का होना जरूरी है जो पाकिस्तानी रुपाँ में एक अरब 74 करोड 10 लाक रुपे बनते हैं यदि हर टीम के आउनर के पास इतने पैसे होने जरूरी है अगर पैसल की बात करें तो पाकिस्तानी क्रिकट बोर्ड ने प्लेयर्स की ड्राफ्टिंग के वकट 1.2 मिलियन यूएस डॉलर्स की हद मकरर की है जो पाकिस्तानी रुपाँ में 18 करोड 55 लाक रुपे बनते हैं दोस्तों आपने IPL और PSL से पहले वीवो और HBL तो लिखा हुआ अक्सर देखा होगा ये स्पॉंसर्शिप का टाइटल है जिसे लिखवाने के लिए मुख्तलिफ कॉम्पनीज क्रोड और रुपे अदा करती है ये इसलिए लिखवाया जाता है ताके इन कॉम्पनीज की प्रोड़क्ट को पॉपुलैर्टी मिल सके चाइनी स्मार्टफ़न कॉम्पनी वीवो ने IPL की स्पॉंसर्शिप के हकूख हासल करने के लिए इंडियन क्रिक्ट बॉर्ड को 449.8 मिलियन युएस डॉलर्स दिये जो पाकिस्तानी रुपॉव में 68 अरब 36 क्रोड 69 रुपे बनते हैं यानी चाइनी स्मार्टफ़न कॉम्पनी ने सिफ रीवो लिखवाने के लिए इनडियन क्रिक्ट बॉर्ड को इतने पैसे दिये इतना पैसे खच करतनी बैन युएस बैनने लिए फ्री प्रत कितने दे रहे हैं दोस्तों अगर मिडिया राइस की बात करें तो IPL और PSL को मुफ़िस चैनल्स ब्रोड कास्ट करने के लिए क्रोरों नहीं बलके अर्बोर रुपे अदा करते हैं यहीं जोसे ग्रेल अर्लिंग होती है स्टार इंडिया ने हाइस बिट लगाते हुए इंडियन क्रिकट बोर्ड के साथ 2.5 बिलियन युएस डॉलर का मुआइडा किया जो पाकिस्तानी रुपों में 35,544 क्रोर रुपे बनते हैं इसी दरा पाकिस्तान सुपर लीग के राइस हासिए करने के लिए मुख्तलिफ चैनल्स ने पाकिस्तानी क्रिकट बोर्ड को 15 मिलियन युएस डॉलर्ड दिये जो पाकिस्तानी रुपों में 2332 क्रोर रुपे बनते हैं दोस्तों खर हम इंडियन प्रीमियर लीग और पाकिस्तानी सुपर लीग के माबें बरšन प्राइस मुनी का कंपेर करें तो काफी डिफरेंस देखने को मिलेगा ा आइपिल में तमाँ आ टिमोका लिए 9 जर्बास नो मीलियन युएस डॉलर्ड अनामी रकम के तोर पर तक्सीम किये गए जिन में से 4,000,000,000,000 यॉएस contracts, tournament की champion team को मिलेंगे जबके बाकि 5,000,000,000,000,000,000, tournament में अच्छी कारगाती द्खाने वाले या man of the match हासल करने वाले त्माम करिक्टर्स और टीमों के जर्मियान अनामी रकम के तॉर पर तक्सीम किये जाएंगे जबके PSL में 3.5 million US dollars अनामी रकम के तोर पर रखे हैं जिन में से 1 million US dollars champion team और 2.5 million US dollars मुफ्तलिफ प्लेयर्स और runner-up team को दिये जाएंगे इसे तरहा IPL और PSL के most expensive players की बात करें तो IPL के सबसे मिलेंगे कहले पिरात खुली पहले नंबर पर हैं कितने लेता है भाई में 2.5 million US dollars में खरीदा जो पाकिस्तानी रुपों में 38,85 लाक रुपे बनते हैं IPL के दूसरे मिंगे तरीन प्लेयर्स योरास सिंग है जिसे 2.5 million US dollars में खरीदा जो पाकिस्तानी रुपों में तकरीबं 35 क्रोर बनते हैं इनको खरीदने की सबसे बड़ी वज़ा इंकिलेट के खलाफ इनकी तेज तरीन 50 थी जिसमें इनुरेज 6 के दूसरे माने लगाए IPL के तीसरे सबसे महिंगे प्लेयर रोहिच शर्मा है जिसे 2018 के IPL में 2.18 million US dollars में खरीदा गया जो पाकिस्तानी रुपों में 33 क्रोर 25 रुपे बनते हैं पाकिस्तानी रुपों में 33 क्रोर 25 रुपे बनते हैं वही एं रोहिच शर्मा हारा जिसे 2018 में दिल्ली डे डैवल्स ने 2.14 million US dollars में खरीदा जो पाकिस्तानी रुपों में 33 क्रोर 23 रुपे बनते हैं अगर PSL के पांच मिझे तरी मिलेज की बात करें तो क्रिकिट की दुनिया के मिस्टर 360 पीसल के सबसे बेगे प्लाड़ी है जिसे 2019 में लहूर कलंडर ने 2.50.000.000 रुपे में खरीदा था इसी तरह क्रिस गेल शाहिद अफरीदी कैविन पीटरसन और शीन वारसन को 2.2.000.000 क्रोर में खरीदा गया इसी लिए शाहिद अफरीदी क्रिस गेल कैविन पीटरसन और शीन वारसन को सेम कीमत पे खरीदा गया दोस्तों अगर हम IPL और PSL की सबसे मिंगी टीम की बात करें तो IPL की सबसे मिंगी टीम कलकता नाइट राइट्राइट्स हैं जिसे 51.6.000.000.000.000.000 में खरीदा गया इस टीम के मालक बॉलीवूड एक्टर शारुख खान है इसी तरह PSL की सबसे मिंगी टीम मुल्तान सुल्दान है जिसे 41.6.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000 इस टीम के मालक पाकिस्तानी सियासतान जहंगीर तरीन के बेड़े अली तरीन है अगर हम सबसे सस्ती फ्रेंचाइज की बात करें तो IPL में सबसे सस्ती टीम किंग 11 पंजाब है जिसे 36.2 मिलियन यूएस डालर्स में खरीदा गया इसी तरह PSL की सबसे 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 तबहाई डीवें ये सबसे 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 साथा फाइनल के लिए डीवें ये तो IPL को पूरी दुनिया में तकरीबन 260 मिलियन लोग देखते हैं जबके PSL की वियूर्शिप 100 मिलियन तक है हो सकता है कि PSL भी आने वाले वक्तों में IPL का मकाबला कर सके क्योंकि IPL को शुरू हुए 12 साल हो चुके हैं जबके PSL को शुरू हुए 24 साल हुए हैं दूसरा ये कि इंडिया 2017 के सर्वे के मताबक 1.339 मिलियन लोगों पर मुश्थमिल है जबके पाकिस्तान की पापुलेशन इंडिया के मकाबले में आजी भी नहीं है ये तो फैक्स करिये जैसे खलाडियों की कीम्तों और वीवर्शिप पर काफी ज्यादा असर पड़ता है आज के लिए इतना है अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करते हैं थैंक्स फो वाचिंग गुडबाई बाए बात साइएस किये तो बहुत बहुत जबदस वीडियो मनाई है इस बंदे ने बहुत जबदस और वैलिट बात बोलिए ये कंपैरेजन हम एजा उससे कर सकते हैं लेकिन ये जो इसने इस पॉपुलेशन से और ये जो जो तो गयते हैं ग्राफ बताया है मतला पूरी दुनिया से भी हम क्लेक्ट करेंगे तो इसने पागिस्तानी नहीं होंगे नहीं होंगे नो डाउट तो ये तो एक फैक्ट है जो हर कोई इसको ना कोई बुरा समझता है ना कोई कॉम्पीटिशन है हमारों और आपका लेकिन जादा पॉपुलेशन की वैसे उन बड़ा डिफरेंस था उसकी यह भी है सही कहरा है कि 2008 में शुरू हुआ है उसे 12 साल हो गए हां 12 साल हो गए और पी-एसल जो है यह 2015 में होगा इसको चाहला साल हो इसको चौह नहीं हो सकता है उस वक्त तक यह हम भी काफी आगे जो है पहुच जाए इसमें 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 औ अर इसके आदर वह थे तीम के बारे में बताया था सने के सब से चीप टीम जो है इनकी वहंगिरियो और हमारी यहां पाकिस्तानी जो है वह अपनी कोईटा ग्लाडियाटर कोईटा ग्लाडियियो आई रों नो यू फॉलो पीसल और नो यह एक वाड़ वादीव अवादी सबसे जादा फाइनल में कोईटा आती है और एक दफ़ा जीते भी है जीते में इंतिहाई तभाई टीम है यह बहुत जबरस तीम है और सबस्क्राइब इसके मैं एक्सपेक्ट कर रहा था और महेंगी टीम में कौन सी मताई थी कि बुलतान सुल्तान सुद्वाहे की मिल्टान सुल्टान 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 आप दो असके शेज की इस साथ पृत नम्बर है एक्स्पेंसिट टीम में यह वह उफ्षण लेकुः आप लोग एक अनलेटिक करते हैं उनको पता होगा कि यार लेकिन हम लोग ऐसा क्रिकेटर जिसे देखते हैं एक ब्रैंड होता है उसके इंदर लाहूर कल अंदर हो आप देख लो हमारा लाहूर कल अंदर है वह ग्राफ में सबसे नीचे ही उता है जब कहम एक्सपेक्ट करता है और यहतो और सगया खाभ लैंगेर अाची किस की साथ वोति हम कराची वाले हम कराची और तका धायग बिंदर हमारे क्हां एक में जीता और उनमीदी किसे और में टूकर देख से क्राफिटर पास फेर आज होंगे एक नई वीडियो लेकर और वो वीडियो भी इंशालला PSL की दुबारा कोई और वीडियो हम लेकर आएंगे और अभी हमारी आप प्रिविएस दो वीडियो आ रही होंगी इन दो वीडियो को ज़रूर देखें अभी बहुत अच्छी है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड फेमिली मेंबर्स के साथ शेयर करें और जिन वीडियो पर को नाम भेजें ताकि हम उन वीडियो पे रियाक करें आपके लिए एंड थैंक्स फूर वाचिंग आर वीडियो हम आपके आज फिर हाजिर होंगे एक नई वीडियो लेकर तब तक के लिए लिए अल्लाहाफिस